हम ये समझते हैं कि इसलाम कोई धर्म नहीं है महम्मद द्वारा औरगनाईस किया वा एक आतंकी गुठ है जो 1400 साल पहले अरब के रिगिस्तानों में तयार किया गया था उत्तर प्रदेश के प्रमुक मुसलिम चेहरों में सामिल लह वसीम रिजवी इसलाम छोड़ कर आज से हिंदू बन गए हैं सिया बख बोट के पूर्व चेहरमेन वसीम रिजवी ने गाजियाबाद के शिव सकती धाम इस्तित डासना देवी मंदिर में सनातन धर्म ग्रहन किय हिंदू धर्म में सामिल कराने की प्रिक्रिया यती नर्सिमा नंद गिरी महराज के महद्यम से धार्मिक रिती रिवास से पूर्ण हुई वसीम रिजवी ने सबसे पहले बैदिक मंतरों के साथ मा काली की पूजा की उसके बाद उनका शुद्धी करन हुआ उन्हें ब्रहमर समाज में जितेंद्र नारायन सिंग त्यागी नाम दिया गया है इस मौके पर उन्होंने कहा कि धर्म परिवर्तन की यहां कोई बात नही है जब मुझे इसलाम से निकाल दिया गया तब यह मेरी मर्जी है कि मैं किस धर्म को सुईकार करूं सनातन धर्म दुनिया का सबसे पहला धर्म है उसमें इतनी अच्छाइयां है इंसानियत है कि हम समझते हैं कि इतनी किसी और धर्म में नहीं है धर्म परिवर्तन की यहां पर कोई बात नहीं है जब मुझको इसलाम से निकाली दिया गया तब ये मेरी मर्दी है कि मैं किस धर्म को सोईकार करूँ सनातन धर्म दुनिया का सबसे पहला मख़भ है पहला धर्म है और जितनी उसमें अच्छाईया पाई जाती है इंसानियत पाई जाती है हम ये समझते हैं किसी और दूसरे धर्म में नहीं है और इसलाम को हम धर्म समझते ही नहीं है इतना पढ़ लेने के बाद इसलाम के बारे में महम्मत के चरितर के बारे में और जो उनकी आतंकवादी चेहरा है उसको पढ़ने के बाद हम ये समझते हैं कि इसलाम कोई धर्म नह प्यार किया गया था तो जब हमको निकाल दिया गया हर जुमे को नमाज के बाद हमारा और महराजी का यतिना फिंगा नंगरी जी का सर काटने के लिए फत्वे दिये जाते हैं इनाम बढ़ाया जाता है तो ऐसी प्रस्थितियों में हमको इसलाम कोई में कोई कहे या हमको कोई पिछले ही दिनों वसीम रिजवी ने अपनी वसीयत सार्वजनिक की थी उसमें उन्होंने ऐलान किया था कि मरने के बाद उन्हें दफनाया ना जाए बलकि हिंदू रीती रिवाज से अंतिम संसकार किया जाए उनके सरीर को जलाया जाए वसीम रिजवी बिल चुकी है वसीम रिजवी ने कुरान से 26 आयतें हटाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोट में आजका दायर की थी अधारत ने सुनवाई के बाद उनकी आजका को खारिच कर दिया था इसके बाद से वसीम रिजवी मुस्लिम संगठनों के निसाने पर हैं अबरों का सेसला जारी रहेगा देखते रहिए जन्परबाद नमस्कार